ओम सर्वमंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है पापंकुशा एकादशी। पापों का क्षय करने वाली, पापों में अंकुश लगाने वाली एकादशी पापंकुशा एकादशी कही गई। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी पापांकुशा नाम से सर्वविदित है। इस एकादशी के पापांकुशा नाम धारण करने का कारण त्रेता युग की घटित घटनाएं ही हैं। एक बार नारद जी आकाश मार्ग से वैकुंठ की ओर जा रहे थे कि उनको मार्ग में महादेव जी के आदेश का स्वर सुनाई दिया, नारद तुम इसी समय कैलाश में उपस्थित हो। तब आदेश सुनते ही नारद जी कैलाश में उपस्थित हो गए। उन्होंने शिव शंकर एवं देवी पार्वती को प्रणाम किया और बोले, हे देवाधिदेव, मेरे लिए क्या आज्ञा है? तब शिव शंकर बोले, हे नारद, मेरे दो भक्तों के उद्धार का समय आ गया है, उन्हें श्री राम के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त होगा। इस कार्य में तुम सहायक बनो, ऐसी मेरी इच्छा है। तब नारद जी बोले, प्रभु आपकी इच्छा ही मेरे लिए अनुकरणीय है। तब महादेव जी बोले, हे नारद, सबसे पहले एक बहेलिया है जिसने अनेक जीव जंतुओं को मारकर परिवार का भरण पोषण किया। इस प्रकार जीवों की हत्या के कारण उसने बहुत पाप बढ़ाए हैं, परंतु शिवरात्रि को वृक्ष पर बैठकर वह शिकार का इंतजार कर रहा था। शिकार न मिलने से वह बहेलिया रात्रि भर उस बिल्व वृक्ष पर बैठा रहा और उसकी पत्तियां तोड़कर नीचे फेंकता रहा, जो वृक्ष के नीचे भूमि पर स्थापित शिवलिंग अर्थात मुझ पर गिरते रहे। मेरा वचन है कि जो शिवरात्रि में मुझे बेलपत्र अर्पित करेगा और रात्रि मेरे समीप जागरण करेगा, उसे मेरी कृपा प्राप्त होगी। और जब मैं किसी भक्त पर कृपा करता हूँ तो उसे श्री राम भक्ति प्रदान कर उसे उनके दर्शन का अवसर प्रदान करता हूँ। इसलिए हे नारद, अब तुम जाकर उस बहेलिए को आने वाली अश्विन मास की पापंकुशा एकादशी व्रत अनुष्ठान के लिए मार्गदर्शन दो, जिससे जीव हत्या के कारण अर्जित पापों का शमन हो सके और उसके सौभाग्य का मार्ग प्रशस्त हो। इसी प्रकार लंकेश रावण की बहन शूर्पणखा है, जो कि श्री राम से अनन्य प्रेम करती है। तब नारद जी आश्चर्यचकित होकर बोले, हे महादेव, लंकेश रावण की बहन शूर्पणखा वह तो एक असुर नारी है, एक राक्षसी और श्री राम से प्रेम, यह तो परम आश्चर्य है। तब महादेव जी बोले, हे देवर्षि, श्री राम से प्रेम करने का अधिकार तो सभी प्राणियों को है। श्री राम अपने भक्तों में मानव, असुर, जीव, पतंगे आदि का भेद नहीं करते, वे प्रेम को प्रेम से ही परखते हैं। शूर्पणखा ने श्री राम से प्रेम किया और उन्हें प्राप्त करने के लिए दंड और भेद नीति का प्रयोग किया। तब नारद जी ने कहा, परंतु प्रभु, शूर्पणखा ने श्री राम को पाने के लिए न केवल अपने भाइयों बल्कि असुरों के पूरे कुल को भी नष्ट करवा दिया है। तब महादेव जी बोले, हे नारद, शूर्पणखा असुर होने के कारण संस्कारों से हीन है। संस्कारों और नियमों की हीनता के कारण ही उसने श्री राम को प्राप्त करने का गलत तरीका अपनाया, परंतु ऐसा करते समय उसने अनजाने में ही देवताओं की सहायता की है। उसने वेदवती के शाप को पूरा होने में तथा असुरों के संपूर्ण विनाश में कारण बनी है। इस प्रकार उसने अनजाने में ही देवताओं की सहायता की है। श्री राम को प्राप्त करने का उसका तरीका बेशक गलत था, परंतु उसके प्रेम में कोई खोट नहीं है और मेरे प्रभु तो प्रेम को सर्वोच्च मानते हैं, इसलिए उसके पाप को मोचन करके उसके पवित्र प्रेम के लिए श्री राम के दर्शन का सौभाग्य उसे मिलना ही चाहिए। अब उसके भी उद्धार का समय आ गया है, इसलिए हे नारद, अब तुम जाकर उसे भी भक्ति और तप का मार्ग दिखाओ।
जिससे उसके पापों का शमन हो सके और उसके उद्धार का मार्ग प्रशस्त हो सके। तब नारद जी ने देवाधिदेव महादेव जी के आदेश पर मुनि का वेश बनाकर सर्वप्रथम बहेलिया से मिले। बहेलिया ने उन्हें प्रणाम कर आसन दिया और बोला, हे मुनिवर, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? मैंने जीवन में बहुत से पाप किए हैं, शायद आपकी सेवा से ही मेरे कुछ पाप धुल जाएं। तब मुनि वेशधारी नारद जी बोले, यदि तुम इन पापों से मुक्ति पाना चाहते हो तो इसका एक ही उपाय है। बहेलिया बोला, हे महात्मन, यदि ऐसा हो सके तो मेरा मार्गदर्शन करें। तब नारद जी बोले, हे भगत, तुम यदि अश्विन मास शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत करके श्रीहरि के समीप जागरण करो तो तुम्हारे सारे पाप धुल जाएंगे। ऐसा कहकर नारद जी वहां से प्रस्थान कर शूर्पणखा के पास गए। शूर्पणखा ने उनको प्रणाम कर आसन दिया और बोली, हे ऋषिवर, मेरे अपनों को खोकर मैं इस समय बहुत दुखी हूँ। मैं ही कहीं ना कहीं उनकी मृत्यु का कारण हूँ। इस पाप को पता नहीं कितने जन्मों में उतार सकूंगी। तब नारद जी बोले, यदि तुम चाहो तो इन पापों का शमन इसी जन्म कर सकती हो। तब शूर्पणखा बोली, हे महात्मन, यदि ऐसा हो सके तो मैं आपकी सदा के लिए ऋणी रहूंगी। हे महात्मन, मुझ पर कृपा करें। तब नारद जी ने कहा कि हे देवी, अश्विन मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी का व्रत अनुष्ठान कर श्रीहरि के समीप जागरण करने से तुम इन सभी पापों से मुक्त हो सकती हो। ऐसा मार्गदर्शन कर नारद जी वहां से ब्रह्मलोक की ओर प्रस्थान किए। नारद जी के सुझाव पर बहेलिया ने इस व्रत को करके पापों से मुक्त होकर अगले जन्म निषाद राज बनकर श्री राम के अनन्य मित्र एवं भक्त हुए और अंत में मोक्ष प्राप्त किया। इसी प्रकार शूर्पणखा ने भी व्रत का अनुष्ठान कर पापों से मुक्त होकर अपने अगले जन्म में कुब्जा बनी और श्री कृष्ण को प्राप्त किया। इस प्रकार बहेलिया एवं शूर्पणखा ने अश्विन मास शुक्ल पक्ष की पापांकुशा एकादशी के पुण्य प्रभाव से अपने पापों का शमन कर मोक्ष को प्राप्त हुए। जय श्री राम।